हाय दोस्तों, तो आपने आज का टाइटल पढ़ लिया होगा कि आज की जो हमारी वीडियो है वो हिकविजन के डीवीआर का पासवर्ड रीसेट या रिकवर करने के रिगार्डिंग है। सो गाइस, वैसे तो ऑलरेडी मैं इस टॉपिक पे वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन उसमें जो इशू आ रहा है, जो भी वाली वीडियो वॉच करता है, अगर वो टेक्निकल है तो तो वो रीसेट कर पाता है, अदरवाइज उसमें कुछ एक चेंजिंग आ गई है। हिकविजन ने SADP tools को इंस्टॉल करने का तरीका थोड़ा सा चेंज कर दिया है। बाकी प्रोसेस ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन SADP tools कैसे इंस्टॉल करना पड़ता है, पीसी पे क्या सेटिंग करनी पड़ती है, वो थोड़ा सा डिफरेंस हो गया है। सो मुझे लगा मुझे एक वीडियो और बनानी चाहिए। गाइस, अगर आप अपने डीवीआर का पासवर्ड भूल गए हैं, आपको याद नहीं है, या हो सकता है कई जगह ऐसा होता है कि जहाँ पे क्लाइंट के यहाँ पे जो इंस्टॉलर है वो पासवर्ड एंटर कर जाते हैं और क्लाइंट को जब ज़रूरत पड़ती है तो वो उस पासवर्ड के थ्रू अपना काम नहीं कर पाते। सो, पहली बात तो मैं आपसे ये कहूँगा कि अगर आप एंड यूज़र हैं सो आपको अपने डीवीआर का पासवर्ड चेंज करना चाहिए, अपने अकॉर्डिंग रखना चाहिए। समटाइम ऐसा इशू आया है कि आ, किसी क्लाइंट के यहाँ पे कोई चोरी हो गई, सो उसका डाउट सीधा कैमरे वाले के ऊपर जाता है, क्योंकि वो सोचता है कि कैमरे वाले के पास मेरे डीवीआर का पासवर्ड था और उसने ही कहीं ना कहीं कोई ना कोई मिला हुआ है उसके साथ। तो बेफालतू में कैमरे वाला जो इंस्टॉलर है वो फंस जाता है। तो पहले से ही आप एहतियात करें, अगर आप कैमरा इंस्टॉलर हैं तो आप खुद ही कस्टमर से उनका पासवर्ड चेंज कराने के लिए बोलें। सो <laughs> आज की वीडियो हमारी जो है उस टॉपिक पे आते हैं। आज हम करने वाले हैं हिकविजन डीवीआर या एनवीआर। अगर आपके पास हिकविजन का डीवीआर है या एनवीआर है और उसका पासवर्ड आप भूल गए हैं तो इस प्रोसेस के साथ साथ आप उस पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं, आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। ज़्यादातर कहीं कहीं कोई इशू आता है तो आप Comment Box में मुझे बता सकते हैं। और गाइस, दूसरा हिकविजन का आईपी कैमरा भी होता है, जिसकी सीरीज़ में जल्दी लेके आने वाला हूँ। आईपी कैमरे की क्लियरिटी दिखाने वाला हूँ आपको। आईपी कैमरा के जो फीचर्स है कैसे ऐड करते हैं वो सब लेके आऊँगा अगली वीडियो में। सो चलते हैं, शुरू करते हैं आज की वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलशन। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए प्रेस द सब्सक्राइब आइकन और साथ में प्रेस कीजिए बेल आइकन नई और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। Thank you.
तो दोस्तों आ गए हैं पीसी की स्क्रीन पे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, सबसे पहला काम आपको जो करना है वो करना है आपको SADP tools install. तो जैसे कि आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, आप थोड़ा सा नीचे आएंगे, नीचे आके आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन दिखेगी, डिस्क्रिप्शन पे शो मोर का ऑप्शन दिखेगा। शो मोर पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको एक लिंक दिखेगा, install Hikvision DVR SADP tool software. So tools की स्पेलिंग थोड़ी सी गलत हो गई है, बट टूल्स है ये, यहाँ पे क्लिक कर देते हैं।
क्लिक करने के बाद एक आपको वेबसाइट पे लेके जाएगा। आपको वेबसाइट मिलेगी gulshan walecha dot com slash Hik Connect app install. तो यहाँ पे एक तो आपको हिक कनेक्ट की एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। अगर आप फोन पे डाउनलोड करना चाहते हैं हिक कनेक्ट की एप्लीकेशन तो आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। दूसरा, आप थोड़ा सा और नीचे जाएंगे तो ये आपको वीडियो दिख जाएगी कि कैसे आप हिक कनेक्ट को इंस्टॉल कर सकते हैं। थोड़ा सा और नीचे आएंगे तो हिक hikvision S A D P tool software, तो ये भी थोड़ी सी स्पेलिंग गलत हो गई तो इसको ठीक कर दूंगा मैं। तो यहाँ पे आपको download S A D P tool software का ऑप्शन मिलेगा फॉर विंडो, तो आपने यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप डायरेक्टली पहुंच जाएंगे हिकविजन की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां से कि आप यहां से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे डाउनलोड है, download S A D P for window, तो आपने S A D P tools for window पे क्लिक करना है। यहाँ पे एग्री विद this term पे क्लिक करना है, तो आपकी इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगी। जैसा आप देख रहे हैं 34.7 MB की फाइल है, तो इसको एक बार इंस्टॉल होने देते हैं। उसके बाद क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। तो फिलहाल ये आ, मेरा सॉफ्टवेयर जो है यहाँ पे इंस्टॉल होने वाला है। इसके बाद इसको रन करना पड़ेगा। सो गाइस, जैसे ही आपका नीचे ये 34.7 MB कंप्लीट हो जाए तो आपने sadp tools यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे sadp tools EXE file, इस पे आपने क्लिक करना है। आपकी इंस्टॉलेशन यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी। आपसे पूछा जाएगा येस और नो, तो आपने येस पे क्लिक करना है। इस प्रोसीजर के लिए आपको पीसी या कंप्यूटर का होना कंपलसरी है, उसके बिना काम नहीं हो पाएगा। तो welcome to install shield wizard for SADP tools, आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे लैंग्वेज इंग्लिश और चाइनीज, तो मैंने इंग्लिश करके नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे अगेन आपने लोकेशन देनी है, जैसे कि मेरा सी के अंदर प्रोग्राम फाइल के अंदर ये सोल, सेव हो रहा है, तो आप लोकेशन इसकी चेंज कर सकते हैं। अदरवाइज मैं इसको क्लिक नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। Click install to begin the installation, तो अब इसकी इंस्टॉलेशन स्टार्ट होगी। अब तक सॉफ्टवेयर सेव हो रहा था, अब ये पीसी में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो रहा है। तो एक बार इसको इंस्टॉल होने देते हैं, थोड़ा सा मैं फास्ट कर देता हूँ। सो गाइज, अगला ऑप्शन आपको अगेन नेक्स्ट का मिलेगा कि डेस्कटॉप पे शॉर्टकट चाहिए, तो मैंने क्लिक किया हुआ ऑलरेडी, बाय डिफॉल्ट क्लिक हो रखा होता है तो नेक्स्ट कर देते हैं। अब इससे मेरे डेस्कटॉप पे एक आइकन बन जाएगा रन द एप्लीकेशन, तो फिनिश कर देते हैं। यहाँ पे एनेबल करने की कह रहा है कि जब भी अपग्रेड आए तो ऑटोमेटिकली एनेबल उसका अपग्रेड हो जाए, तो येस पे कर देते हैं एनेबल पे। तो दोस्तों ये मेरा आईपी आ गया dvr का, मतलब यहाँ पे dvr का आपका आईपी एड्रेस आ जाएगा।
अगर आप इस पर डबल क्लिक मारेंगे तो डायरेक्टली आपको एक्सप्लोरर पे ले जाएगा, जहां पे आप इसके अंदर यूजर नेम पासवर्ड चेक कर सकते हैं। जैसे कि मैं चेक करता हूं एडमिन और admin at the rate one two three, ये मैंने पासवर्ड बाय डिफॉल्ट में रखता हूं, लेकिन सॉरी कुछ गलत हो गया, admin at the rate one two three. So ये मेरा पासवर्ड रॉन्ग बता रहा है। सो <laughs> पासवर्ड मुझे इसका नहीं पता, तो सिंपली अब चलते हैं पासवर्ड रीसेट करने के लिए। तो आप देख रहे हैं थोड़ा सा आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पे आपने फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करना है। उससे पहले आपको यहाँ पे डिवाइस पे क्लिक करना है। सबसे पहले आपने यहाँ पे चेक बॉक्स पे क्लिक लगाना है। देन आपने फॉरगेट पासवर्ड पे, आपको शायद पूरी स्क्रीन दिखाई नहीं रही होगी, आपके यहाँ पे पूरी स्क्रीन आ जाएगी। तो फॉरगेट पासवर्ड पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेंगे आपको, पहला एक्सपोर्ट, दूसरा क्यूआर कोड। तो आपने यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है। तो आपसे ये कह रहा है कि कौन सी लोकेशन पे फाइल को सेव किया जाए। तो मैं सिंपली डी ड्राइव के अंदर एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ, hikvision DVR password reset. तो इसके अंदर हम फाइल को सेव कर देते हैं। तो मैं सिंपली इसको सिलेक्ट फोल्डर पे क्लिक करता हूं और ये आप देख रहे हैं एक्सपोर्टेड हो गई है, मतलब फाइल मेरी यहाँ पे सेव हो गई है। अब हमें अगला स्टेप क्या करना है, हमें अगला करना है, हमें मेल भेजनी है। तो सिंपली यहाँ पे खोलते हैं gmail.com। मेल में हमें क्या भेजना है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सिंपली हमें आ, अपनी मेल सेंड करनी है, तो कंपोज पे क्लिक करना है। आपको जिस भी मेल आईडी से मेल भेजनी हो, सपोज आपको भेजनी है अपनी, मुझे भेजनी है gulshan walecha मेल से, तो मैं सिंपली gulshan walecha पर क्लिक कर देता हूँ। तो आपको जो भी आपकी जीमेल है वो खुल जाएगी। आपने कंपोज पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपने टाइप करना है support at the rate Prama Hikvision dot com. यहाँ पे डालना है सब्जेक्ट, तो मैं सब्जेक्ट डालता हूँ पासवर्ड रीसेट फॉर DVR. यहाँ पे भी डाल देता हूँ my name is Gulshan Walecha, I want to reset my DVR password. Guys नीचे आप देख रहे हैं अटैचमेंट का ऑप्शन, तो यहाँ पे मुझे अटैच करनी है वाली फाइल जो कि मैंने डी ड्राइव के अंदर हिकविजन करके hikvision DVR password reset करके बनाई थी, इसमें सेव किया था, तो ये एक्सपोर्ट हुई थी फाइल। इसको सिलेक्ट करना है, ये फाइल अटैच हो जाएगी और यहाँ से हमें इसको सेंड कर देना है।
आप डिटेल में डाल सकते हैं कि आपने DVR कहाँ से लिया था, कितना पुराना है, बट मैंने कुछ भी नहीं डाला है तो उसके बिना भी मेल रिप्लाई आ जाता है। समटाइम ये विद इन अ फाइव मिनट आ जाता है और समटाइम ये तीन से चार घंटे भी लेता है। सो, एक बारी वेट करते हैं, मैं आपको तब मिलूंगा जब मेल आ चुकी होगी। थोड़ा सा वीडियो को ब्रेक करते हैं।
तो दोस्तों आपने देखा कैसे हमने पीसी में sadp tools को इंस्टॉल किया, कैसे हमने फाइल को एक्सपोर्ट किया, कहाँ पे सेव किया, ये सब मैंने स्टेप बाय स्टेप समझाने की कोशिश की है। Hikvision की मेल आएगी, उसके बाद क्या प्रोसेस है वहाँ पे चलेंगे। तो चलते हैं वापस पीसी में और देखते हैं मेल आई के नहीं आई।
तो दोस्तों आप देख रहे हैं मेरे पास ईमेल आ गई है मी सपोर्ट इसके। तो इसमें कुछ है कि उन्होंने फाइल भेजी है, तो एक बार मेल को ओपन करते हैं। सो पाँच बज के बाईस मिनट पे मैंने मेल भेजी थी और पाँच बज के छब्बीस मिनट मतलब विद इन अ फाइव मिनट मेरे पास मेल आ गई है और वो मुझसे कुछ एक डिटेल मांग रहे हैं, जैसे कि आ, मेरा नाम, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर और country, state, city, purchase from, model number, ये सब चीज़ें मांग रहे हैं। सो, मुझे अब करना क्या है, मुझे इनको मेल भेजनी है रिप्लाई में। सो, एक बार चलते हैं, ये वाली जो डिटेल है इसे कॉपी कर लेते हैं और इनको रिप्लाई कर देते हैं। <coughs> मेरा जो नाम है वो है gulshan walecha. कॉन्टैक्ट नंबर मांग रहे हैं तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ अपना कॉन्टैक्ट नंबर। नॉर्मली कई बार बिना डिटेल के भी शेयर कर देते हैं, लेकिन आज ये डिटेल मांग रहे हैं तो मैं सिंपली अपनी डिटेल इन पे शेयर कर देता हूँ। India, Delhi, New Delhi, from Crux, model number, model number एक बार देख लेते हैं कौन सा मॉडल नंबर लगा हुआ है, तो ये मुझे sadp tools में दिख जाएगा। तो ये रहा मेरा मॉडल नंबर D S minus seven eight zero eight D S seven. So guys ये डिटेल मैंने शेयर कर दी है यहाँ पे और वापस आप सेंड कर देते हैं और वेट करते हैं इनकी मेल के आने का। तो दोस्तों मेरे पास मेल आ गई है, पाँच बज के इकतीस मिनट पे मेल आई है मेरे पास। तो एक बार खोलते हैं और देखते हैं, इन्होंने मुझे अटैचमेंट भेजी है एनक्रिप्ट की 2014। तो मुझे सिंपली इसको सेव करना है, अपने यहाँ पे डाउनलोड करना है। तो मेरे डाउनलोड फाइल के डाउनलोड हो गई है। तो मैं सिंपली इस फाइल को कॉपी करके अपनी डी ड्राइव के अंदर जहाँ पे मैंने आ, वाला सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया था, जो उसका एक्सपोर्ट किया था वहीं पे इसको पेस्ट कर देता हूँ ताकि मुझे इशू ना हो। तो आप चलते हैं हिक कनेक्ट पे। हिक कनेक्ट पे यहाँ पे इंपोर्ट की और इंपोर्ट फाइल का ऑप्शन है, तो यहाँ पे इंपोर्ट फाइल पे क्लिक किया, यहाँ पे फोल्डर पे क्लिक किया, देन यहाँ पे मुझे जाना है डी ड्राइव जहाँ पे मैंने वो सेव की थी हिकविजन डीवीआर पासवर्ड रीसेट के अंदर, एनक्रिप्ट की two thousand forty, two, two, two hundred fourteen, यहाँ पे डालना है मुझे पासवर्ड।
दोस्तों पासवर्ड रीसेट करने के लिए आपको जो सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है, जब भी आप फाइल इंपोर्ट करते हैं जो हिकविजन से मेल आती है उसको अपने पीसी में सेव करते हैं और उस फाइल को वहाँ पे डालते हैं, तो जो नया पासवर्ड आपने रखना है वो रखना है एडमिन के अलावा, मतलब आपका पासवर्ड admin at the rate one two three नहीं होना चाहिए, अदरवाइज जो हिकविजन है वो एरर शो कर देगा कि यूज़र नेम का सेम पासवर्ड अलाउ नहीं करेगा वो। सो आपको इस बार ही चेंज करना है। आप फ्यूचर में चाहें तो अपने पासवर्ड को वापस कुछ भी कर सकते हैं, admin at the rate one two three भी रख सकते हैं, बट इस वाले पासवर्ड में आपको ध्यान रखना है कि आपका जो पासवर्ड है वो अलग होना चाहिए एडमिन से। तो चलते हैं वापस पीसी में और कुछ डिफरेंट पासवर्ड डालते हैं।
तो मैं डालता हूँ Gulshan at the rate one two three, Gulshan at the rate one two three. So guys यहाँ पे मैं फिनिश का ऑप्शन है, यहाँ पे आप देखेंगे कंफर्म का, कंफर्म पे क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों आप देख रहे हैं रीसेट पासवर्ड सक्सीड। सो मेरा पासवर्ड जो है वो चेंज हो गया है।
सो गाइज मैंने अपने DVR का पासवर्ड चेंज कर लिया है। अगर मैं चाहूँ तो अपने लैपटॉप पे I V M S forty two hundred की सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके अपने कैमरा को लैपटॉप पे वॉच कर सकता हूँ, लेकिन मैं करने वाला हूँ इंटरनेट एक्सप्लोरर में। एक्सप्लोरर में कैसे मैं अपने DVR को ऑन कर सकता हूँ। अगर आपके पास गूगल क्रोम है तो उसमें शायद नहीं चलेगा, गूगल क्रोम सपोर्ट नहीं करता, बट अगर आपके यहाँ पे इंटरनेट एक्सप्लोरर है तो आपको कोई भी I V M S software डालने की जरूरत नहीं है, आप उसमें भी अपने कैमरा को वॉच कर सकते हो। हाँ, अगर आपके एक्सप्लोरर में कोई इशू आ रहा है तो आपको I V M S forty two hundred का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसके रिगार्डिंग भी दो वीडियो बनी हुई हैं। पहली वीडियो, अगर आप सेम साइट पे हैं, जिस साइट पे DVR लगा हुआ है वहीं पे ही आपने लैपटॉप रखा हुआ है, सेम इंटरनेट कनेक्शन है, तो लोकल सेटिंग कैसे कर सकते हैं, एक वीडियो वो है। और एक वीडियो वो बनी हुई है अगर आपके यहाँ पे ऑफिस में DVR लगा हुआ है और आप घर पे लैपटॉप पे वॉच करना चाहते हैं तो उसके रिगार्डिंग कैसे सेटिंग कर सकते हैं, वो वाली वीडियो भी बनी हुई है। उस वीडियो का लिंक कोशिश करूंगा डिस्क्रिप्शन पे डालने की, जिससे कि आपकी हेल्प हो सके।
तो अब खोलते हैं एक्सप्लोरर पे, जो आईपी दिखा रहा था वो यहाँ पे डालता हूँ, 108 था। तो यहाँ पे डालना है मुझे एडमिन और पासवर्ड डालना है।
सो पासवर्ड डाल दिया है मैंने और लॉगिन करता हूँ। सो, मैंने बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड जो है अपना Gulshan at the rate one two three रख दिया है। सो, अब आप देख रहे हैं मेरा जो DVR है वो स्टार्ट हो गया है, उसका पासवर्ड अनलॉक हो गया है। अब अगर मैं टीवी से भी इसे अनलॉक करूंगा तो भी मेरा पासवर्ड अनलॉक हो चुका होगा।
सो, <coughs> ये प्रोसेस था आ, हमारे DVR को रीसेट करने का। इसके अलावा कोई क्वेश्चंस आपके मन में आ रहा हो तो आप मुझे राइट कर सकते हैं। बहुत जल्दी आईपी सीरीज़ आने वाली है, आईपी कैमरे की सीरीज़, हिकविजन का आईपी कैमरा कैसे इंस्टॉल होता है, उसको कैसे हम सेटअप कर सकते हैं, ये सब आने वाले हैं। So thank you so much, आपने इस वीडियो को इतना लंबा देखा। आपके माइंड में हो सकता है कोई ना कोई क्वेश्चन रह गया हो, सो आप Comment Box में राइट कर सकते हैं। अगर इस वीडियो को देखने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हो रही तो गाइज मेरे पास आ, एक एम्प्लॉय आता है जो कि लोगों की हेल्प करता है, लेकिन हेल्प नहीं कहेंगे उसे क्योंकि वो उस चीज़ के चार्जेस लेता है। अगर आपका प्रॉब्लम अर्जेंट है, अगर आप उसे करवाना चाहते हैं, आपको फ़र्क नहीं पड़ता तीन साढ़े तीन सौ रुपये पे करने में, देन आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। नीचे whatsapp Number है मेरा। सो टाइम जो होगा उसके आने का, क्योंकि बेसिकली मेरे पास टाइम नहीं होता कि मैं इतना कॉल फ्लो को आंसर कर पाऊँ या फिर उनकी हेल्प कर सकूँ। सो एक लड़का रखा हुआ है जो कि आता है और ऐसी हेल्प करता है। सो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। सो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी हेल्प मिली हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, क्योंकि मैं आशा यही करता हूं कि मैं जो वीडियो बनाता हूं इतने सिंपल तरीके से बनाने की कोशिश करता हूं कि मैं चाहता हूं कि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं, जो मेरी वीडियो को इतना लंबा वॉच करते हैं, वो अपनी प्रॉब्लम खुद ही सॉल्व कर सकें। लेकिन कहीं-कहीं काफ़ी इशू आता है, कहीं-कहीं ऐसा इशू आता है कि वो रीसेट नहीं कर पाते। कुछ लोग टेक्निकल नहीं होते, कई जगह बार समथिंग कुछ पीछे से सॉफ्टवेयर का इशू होता है, कुछ ना कुछ ऐसा इशू होता है जिसकी वजह से अगर नहीं हो पाता और उनकी प्रॉब्लम अर्जेंट है तो वो मुझे कॉल कर सकते हैं। अदरवाइज आपकी प्रॉब्लम इस वाली वीडियो को देखने के बाद सॉल्व हो जाएगी। सो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें इस वीडियो को। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल पे सीपी प्लस, हिकविजन, दहुआ, टीवीटी और भी कई सारे प्रोडक्ट हैं मेरे जिनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। मैं काफ़ी आइटम सेल करता हूँ डीलर्स, कस्टमर को। सो अगर आप सिक्योरिटी सिस्टम में इंटरेस्टेड हैं, शटर सायरन सिस्टम मेरे पास अवेलेबल है, वाईफाई लॉक अवेलेबल है, वाईफाई स्विच अवेलेबल है, ऐसे कई सारे प्रोडक्ट हैं। तो अगर वो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक दे दूंगा, जिससे आप चेक कर सकते हैं कि क्या-क्या प्रोडक्ट मेरी वेबसाइट पे अवेलेबल हैं, आप उसे बाय कर सकते हैं। उसके बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। So thank you so much इस वीडियो को इतना एंड तक देखने के लिए। Please subscribe my channel and bell icon को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि फ्यूचर में जब भी वीडियो अपलोड करूंगा तो आप तक नोटिफिकेशन उसकी आ जाएगी। थैंक यू सो मच इस वीडियो को इतना एंड तक देखने के लिए। भगवान आपका दिन शुभ करे। Thank you so much.